नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक नई वीडियो में और इस वीडियो में मैं जा रहा हूँ गन हिल लेकिन उससे पहले आप देख सकते हो मसूरी के टॉप में से देहरादून दिखाई पड़ रहा है विजिबिटी थोड़ी कम है लेकिन फिर भी अगर आप देख पा रहे हो तो आप ट्रैक करके भी जा सकते हो 20 मिनिट का करीब टाइम आपको लगेगा और हाइट की बात करो तो मॉल रोड से गन हिल करीब 400 फीट की हाइट पे है और मसूरी की सेकंड हाइस टीक में से है तो फाइनल अब हम चल दिये हैं गन हिल के लिए बहुत ही जादा तो जब तक हम गन हिल पहुंचते हैं तब तक आप यहां से एरियल व्यू का आनंद ले जब तक हाइस तो फाइनली हम पहुंच चुके है दगन हिल पॉइंट और रोपवे से जो व्यू आ रहा था मसूरी का बहुत ही सुन्दर था मेरा फर्स टाम एक्सपेजिएंस था रोपवे में जो की बहुत ही अच्छा था तो मेरे को जाधा तर ट्रेकिंग करना पसंद है लेकिन अभी टाइम कम होने की वाज़से रोप यहाँ पर लेनी पड़ी जो की टेलिस्कोप व्यू पॉइंट है जहां से आप दूर की जो माउंटेन रेंजे से उनको देख सकते हों यहाँ पर आप सामने ओपन स्पेस सा देख रहे होंगे इसके ठीक नीचे पानी का एक रजर्व वायर है जिससे मसूरी को पानी की सप्लाई की जाती है तो अभी मैं हूँ गन हिल के टेलिस्कोप व्यू पॉइंट पे जो की हिमालन व्यू पॉइंट है यहां से आपको दूर की जो पहाडिया है उनका अच्छा खासा व्यू देखने को मिल जाएगा तो अभी बहुत सारे क्लाउड से तो विजिबिलिटी भी नहीं है तो फिर कुछ से देखने को तो अभी यहां से नहीं मिल पाएगा कोशिश करें जिस दिन डे क्लियर हो उस दिन विजिट करें तो अभी मैं हिमालेन व्यू पॉइंट की छटी पर चड़ गया हूँ और यहां से आप देख सकते हो नीचे से थोड़ा बढ़िया व्यू यहां से देखने को मिल रहा है इस तरफ से आप देखोगे तो पहार जो बिल्कुल डिसेंड होके जा रहे है नीचे मैदानी और बंदर पूछ रीजन की पीक दिखाई पड़ेगी इसी के साथ साथ नाग टिबा भी यहां से आपको दिख जाएगा तो overall बात करूँ बहुत यह अच्छी जगा है एक vantage point है अच्छा view आपको यहां से देखने को मिलेगा एक तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको पहाड़ ही पहाड़ दिखेंगे कभी भी आप मसूरी आते हो तो गन हिल को मिस नहीं करिएगा तो दोस्तों आपको वर्चुल रियालिटी गेमिंग के एक्स्पिरेंस हैं पर लेना है तो वह भी आपको मिल जाएगा फिलाल यहां तो 90 लिखावा आता बलकि 90 तो कभी होई नहीं आया बाकि आप कभी गन हिल आओगे तो अपने से जो एक्टिविटी आप यहां पर ट्राइ करना चाहते हो वो कर सकते हो इसके बाद में आप सामने देख सकते हो यह श्री सिद्ध पीठ मापार्वती मंदिर है जो की गन हिल में ही आपको देखने को मिल जाएगा मापार्वती मंदिर के साथ साथ आपको यहां पर श्री शनी देव मंदिर भी देखने को मिलेगा अंदर महराज शनी देव और हनुमान जी की मुर्थी है तो मसूरी के गन हिल में आप नयाए के देवता महराज शनी और हनुमान जी के दर्शन कर सकते हो तो दोस्तो अब समय आ गया है गनहिल से वापस नीचे मॉल रोड को जानेगा तो हमारे पास बोथ वे की टिकेट थी तो अब वापस वी सी से जाएंगे नीचे तो दोस्तो जाने से पहले में एक चीज क्लियर कर दू कि यहां का नाम गनहिल कैसे पड़ा तो उसके पीछे की स्टोरी है जिसमें बताया है कि इंडिपेंडेंस से पहले जब अंग्रेजों का राज हुआ करता था उस सब 1857 में अंग्रेजों ने गनहिल के टॉप पर एक तोप का निर्मान किया था उस तोप से हर दिन दुपहर में फायर किया जाता था जिससे कि जो वहां के इस्थान है कि जब अंग्रेजों ने भारत पर हमला किया था उस समय के जो कॉलनिस्ट से वह ब्रिटेश रस से बहुत तंग आ चुके थे तो उनसे लंड़ने के लिए वह गन हिल के टॉप पर एक तोप को लाये थे और उसकी मदद से उन्हों ने अंग्रेजों पर हमला किया था तो इस इवेंट के बाद से यहाँ जगा गन हिल के नाम से जानी जाने लगी तो फाइनली अब रोपवे के जरीए वापस जा रहा हूं नीचे मॉल रोड की तरफ में और अब यहां से मैं निकलूंगा वापस से देहरा दून के लिए तो यहाँ पर याद रखेगा कि साथ करूं तो बहुत यच्छा एक्सपीरियंस था यह बहुत छोटा एक्सकरशन था मसूरी का लेकिन फिर भी जितनी चीज़े इसमें कवर हो सकी उसमें गुमकर बहुत जादा मज़ा आया बाकी जो आसपास की जगा है वो कभी और यहां पर आके एक्सप्लोर करेंगे तो मैं कर दो